इस video में हम देखने वाले हैं कि मार्केट जो है अगले trading session के अंदर किस तरीके से मूव कर सकता है और हमारा प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। Nifty 50 का मैंने चार्ट लगाया हुआ है 30 मिनट का। अब आप में से काफी सारे लोगों का ये डाउट होगा कि 30 मिनट का ही टाइम फ्रेम क्यों? देखो, मैं एक इंट्राडे ट्रेडर हूं या यूं कह लो कि मैं एक स्कैल्पर हूं। ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर तो मैं ज्यादातर केसेस में scalping करता हूं, तो मेरे लिए सबसे बड़ा टाइम फ्रेम जिसके अंदर मैं ट्रेंड देखता हूं वो 30 मिनट का ही होता है। वन डे मेरे लिए किसी यूज का नहीं है, वीकली, मंथली, इसमें क्या हो रहा है मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। 30 मिनट का टाइम फ्रेम मेरा मैक्स होता है, क्योंकि मेरा ट्रेड ही ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट 15 मिनट चलेगा, तो मैं उसके लिए 30 मिनट का टाइम फ्रेम ही देखूंगा तो मुझे ज्यादा अच्छे से एनालिसिस कर पाऊंगा। अगर मैंने वन डे का देखा, वीकली देखा, उसके हिसाब से अगर मैं चला तो मेरा लॉस होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाएंगे। ठीक है, तो 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे Nifty को मैं हम एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से अगले trading session के अंदर मार्केट मूव कर सकता है। जो लोग भी नए हैं चैनल को subscribe कर लो, क्योंकि आज जिस तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूं एनालिसिस को, आप खुद भी कर पाओगे। सिर्फ आपको मेरे वीडियोस पे डिपेंड होने की जरूरत नहीं हो पाएगी, आप भी कर पाओगे एनालिसिस। ठीक है, और इसी तरह की और भी वीडियोस आप चाहते हैं और चैनल को भी सपोर्ट करना चाहते हैं तो subscribe करके bell icon को प्रेस कर दो, क्योंकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाएगा और ये पूरा प्रोसेस फ्री ऑफ कॉस्ट है। ठीक है, और जो लोग भी पुराने हैं इस चैनल पे, उस video को अभी like कर सकते हैं, नए लोग video देखने के बाद like कर सकते हैं। ठीक है, देखो हो क्या रहा था, मार्केट डाउन ट्रेंड में था और डाउन ट्रेंड के बाद मार्केट ने क्या किया, आज के दिन को अगर हम हटा देते हैं तो पिछले दिन की अगर हम बात करें तो सेकेंड हाफ में मार्केट बुलिश हो गया। ठीक है, और बुलिश भी इस तरीके से कि लगातार तीन बहुत बड़ी कैंडल्स जो है मार्केट ने ऊपर की तरफ बनाया। Nifty इस तरह का मूव जो है बहुत रेयर देता है। अब यहां पे अगर आप देखोगे जब इस तरह का मूव आ गया है तो जिन लोगों ने भी यहाँ पे बाइंग का बनाया हुआ है या जिनकी भी पोजीशंस पहले से बनी हुई होगी उनको इस पोजीशन पे प्रॉफिट हो रहा होगा। अब जब भी आपको मार्केट में इस तरह का सुपर बुलिश मूव देखने को मिलता है तो ध्यान रखना अगले एक दो trading सेशंस के अंदर मार्केट साइडवेज रह सकता है। साइडवेज टू बेरिश का मेरा ओपिनियन है। अब देखो जब भी मार्केट खुलेगा अगले trading session में ना तो तीन ही चांसेस हैं, या तो फ्लैट खुल जाए, या गैप अप खुले, या गैप डाउन खुले। मैं आपको तीनों ही सिनेरियो के अंदर समझाता हूं कि किस तरीके से मेरा प्लान ऑफ एक्शन रहेगा scalping करने का। पहला सिनेरियो डिस्कस करते हैं कि अगर मार्केट फ्लैट खुल जाता है तो अगर आप देखोगे 25,430 का जो लेवल है ऊपर का रेजिस्टेंस एरिया है, 25,310 का जो है नीचे का सपोर्ट एरिया है, ये वाला। इसी रेंज के अंदर आज पूरे दिन मार्केट रहा। ठीक है, अगले एक दो सेशंस के अंदर भी मैं इसी तरीके से साइडवेज मूव जो है एक्सपेक्ट कर रहा हूं, क्योंकि मार्केट जो है एक पॉज जरूर लेगा और पॉज लेने के बाद डिसाइड करेगा कि उसे किस डायरेक्शन के अंदर चलना है। वो डायरेक्शन ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी। कोई पर्सन अगर आपको एनालिसिस के अंदर ये बोलता है कि नहीं मार्केट ऊपर ही जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं है, या कोई बोलता है कि मार्केट नीचे ही जाएगा, ऐसा भी जरूरी नहीं है, क्योंकि 100% मार्केट को प्रेडिक्ट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। आप मार्केट का जो एक रेंज डिसाइड करते हैं उस रेंज में जिस तरफ भी वो ब्रेक करता है आप मार्केट के फ्लो के साथ चलते हैं। ठीक है जी, चलो तो मेरा ओपिनियन यहाँ पे क्या है और किस तरीके से मेरा प्लान ऑफ एक्शन रहेगा वो मैं समझाता हूँ और उसके हिसाब से जो है आप भी एनालिसिस करके प्लान कर सकते हैं। देखो, तो ये रेंज अगर नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो मैं शॉर्ट साइड का जो है यानी कि पुट को जो है बाय करूंगा। कॉल शॉर्ट तो मैं नहीं करूंगा क्योंकि मैं ऑप्शन बाइंग आपको बताता हूं हमेशा। तो मैं यहाँ पे पुट बाय करके चलूंगा अगर 25,310 के लेवल को ब्रेक करता है मार्केट तो। फ्लैट ओपनिंग देने के बाद अगर ये फ्लैट ओपनिंग देने के बाद ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो वो मेरे लिए थोड़ा सा क्या रहेगा, रिस्की रहेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे ट्रेड जो है प्लान नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि मार्केट ऑलरेडी एक ऊपर का अच्छा खासा मूव दिखा चुका है। ऐसे में ऊपर अगर ये ब्रेक भी करता है तो मेरे लिए थोड़ा सा रिस्की रहेगा ऊपर साइड का स्कैल्प करना। तो मैं थोड़ा सा, अगर मुझे बहुत अच्छा सेटअप मिलेगा बाइंग का, सीई का, तो ही मैं जाऊंगा। भले ये लेवल ब्रेक कर दे 25,430 के लेवल को, तो भी मेरे लिए थोड़ा सा डाउट रहेगा कि मैं ट्रैप हो सकता हूं। तो सीई को मैं बहुत ही सावधानी के साथ पिक करूंगा। हाँ, पीई की साइड में जा सकता हूं ये मानते हुए कि मार्केट अगर एक पुल बैक लेके अगर रीटेस्ट करता है इसको या रीटेस्ट के लेवल तक पास भी आता है तो मुझे एक अच्छा खासा टारगेट जो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सीई में थोड़ा सा डाउटफुल रहूंगा। पहली बात तो ये है कि साइडवेज रहने वाला है एक दो दिन, जो मुझे ऐसा लगता है कि डोजी जैसा कैंडल जो है वन डे के टाइम फ्रेम पे बनाएगा। लेकिन अगर ये रेंज को ब्रेक भी करता है तो नीचे ब्रेक करेगा तो थोड़ा ज्यादा मुझे कॉन्फिडेंस आएगा, ऊपर ब्रेक करने पे मुझे कॉन्फिडेंस थोड़ा सा कम आएगा। ये समझ में आ गया आपको? ठीक है, वन डे का टाइम फ्रेम एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो एक बहुत ही बुलिश कैंडल और ये पॉज है। आप पीछे भी देखोगे तो यहाँ देखो ये बुलिश कैंडल, उसके बाद मार्केट ने एक दो तीन, तीन दिन देख रहे हो पॉज बनाया। ऐसे ही हो सकता है कि यहाँ पे मार्केट इस बुलिश कैंडल बनाने के बाद हल्का सा पॉज ले ले। ठीक है, ऊपर ब्रेक करता है हल्का रिस्की रहेगा, ध्यान देना। नीचे ब्रेक करता है तो भाई 50% तक भी अगर रिट्रेस करेगा तो मुझे टारगेट जो है मिल सकता है। ठीक है जी, ये बात समझ में आ गया। अब आते हैं हम 30 मिनट का ही टाइम फ्रेम में लगा लेता हूं और Bank Nifty को एक बार देखते हैं कि क्या है। ठीक है, ये देखते हैं। ओके, Bank Nifty अगर आप देखोगे तो ये रहा हमारा ऊपर का रेंज। ठीक है, ये वाला रेजिस्टेंस एरिया अच्छा रेजिस्टेंस एरिया है। Bank Nifty में मुझे लगता है कि अगर ये एरिया टूटता है तो काफी सारे लोगों का स्टॉप लॉस जो है हिट होगा और यहाँ पे सीई साइड का प्लान जो है बनाया जा सकता है। लेकिन बात फिर वही आ जाती है, Nifty और Bank Nifty सेम तरीके से ऊपर की तरफ जाना चाहिए। अगर मैं Nifty में डाउटफुल हूं कि सीई में ट्रैप हो सकता हूं तो मैं Bank Nifty में भी सीई बाय नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे Bank Nifty और Nifty दोनों ही एक ही डायरेक्शन में जाता हुआ दिखना चाहिए, तभी मेरे को एक बड़ा टारगेट और अच्छा टारगेट मिल सकता है। ठीक है, डाउन साइड की अगर हम बात करें तो मार्केट नीचे नहीं आ पा रहा है, बुलिशनेस तो दिखा रहा है, क्योंकि ये वाली ट्रेंड लाइन देखोगे तो मार्केट तोड़ ही नहीं पा रहा है, एक ही जगह पे सस्टेन कर रहा है। तो चांसेस आर वेरी हाई कि इसको अगर ये ब्रेक करता है तो bank Nifty as compare to Nifty थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। ठीक है, वही वाली बात मैं आपको बता दूं, सी साइड में जाने में मुझे हल्का सा यहाँ पे डाउटफुल रहेगा Bank Nifty के अंदर भी, क्योंकि Nifty सपोर्ट नहीं करेगा। ठीक है, और बाकी तो मार्केट 100% कोई कुछ बता ही नहीं सकता है। मैं कह दूं या कोई और आके कह दे, अगर ऐसे 100% पता चलने लग गया तो हम ही ना बहुत बड़े जो हैं पूरा का पूरा कैपिटल में एक ही बार में लगा दूंगा कि मुझे पता होगा कि भाई लाइफ तो बदलने वाली है इसके बाद।
ठीक है, तो ऐसा नहीं होता कि कोई हंड्रेड परसेंट बता दे, कोई आके आपको बस हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप बता सकता है, आप उसके हिसाब से प्लान कर सकते हैं। जैसे कि मैं Nifty में पुट साइड में हूं, Bank Nifty के अंदर भी पुट साइड के अंदर मैं ट्रेड करने का प्लान करूंगा। बाकी पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाने के बाद मुझे जो है फर्दर पता चल पाएगा। जैसे मैं अगर मान लो Bank Nifty में चला जाता हूं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो ये एक ट्रेंड लाइन आ रहा था। अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग देने के बाद नीचे सस्टेन कर जाता है, ठीक है, फ्लैट ओपनिंग देता है, नीचे ब्रेक करता है, सस्टेन करता है, तो कंटिन्यू किया जाएगा पुट साइड का। लेकिन अगर ये ऊपर ब्रेक करता है तो मुझे bank Nifty as compare to Nifty थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रांग नजर आ रहा है। हो सकता है कि Bank Nifty Nifty को भी हल्का सा ऊपर ही खींच ले या साइडवेज रखने में हेल्प करे। समझ में आ गई बात ये वाली? चलो जी, ये तो हमने पांच मिनट पे Bank Nifty को देख लिया, Nifty भी पांच मिनट में देख लेते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये एक रेंज है, इस रेंज को अगर ब्रेक करता है, डाउटफुल हूं मैंने आपको बता दिया, नीचे तोड़ता है तो मैं पुट साइड में जाने को रेडी रहूंगा अच्छा सा सेटअप देखने के बाद। फाइव ई में, एट या थर्टीन ई में, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो। और जिन लोगों को भी इन दोनों strategies को सीखना है, आप संडे का सेशन मेरा ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे मैं आपको डिटेल में जो है समझाऊंगा कि दोनों strategies को कैसे यूज किया जाता है लेवल्स के साथ में, ठीक है। और संडे, और इस बार जो मैं करने क्या वाला हूं कि क्लास को मैंने दो दिनों में कर दिया। पहले मैं संडे के दिन तीन घंटे एक साथ ले लिया करता था, अब दो दो घंटे को दोनों दिन करूंगा, सैटरडे संडे। तो आप लोगों के लिए चार घंटे का टाइम लाइव मेरे साथ में, वो भी इंटरेक्ट करते हुए, सिर्फ छह लोग उस सेशन का पार्ट बन सकते हैं। तो मौके को मिस मत करो, क्योंकि हो सकता है कि अगर मुझे लगा कि टाइम बहुत ज्यादा मेरा लग रहा है और मैं एक दिन में ही डिलीवर कर सकता हूं क्वालिटी, तो दोबारा से एक दिन का मैं कर दूंगा। अभी फिलहाल दो दिन का है, तो आप संडे सेशन के लिए और सैटरडे सेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। एक बहुत ही नॉमिनल सी फीस है, दोनों ही strategies मैं आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी कोशिश आप लोगों को बताने का। कोई और एनालिसिस आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। चैनल को कर लो subscribe, video को कर दो लाइक, और मैं मिलता हूं आपसे अगले video में। तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकता है। Thank you so much.